बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Baked pasta की recipe. बहुत ही डिलीशियस बनता है और बनाना इसको बहुत ही आसान है, बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह बनेगा ये घर में, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस recipe का। तो इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले तो उबलते हुए पानी में वन टीस्पून नमक डालेंगे। साथ ही हम इसमें शामिल कर देंगे तेल टू टेबल स्पून और इसको अच्छी तरीके से बॉयल होने देंगे। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे pasta को बॉयल कर लेंगे। तो मेरे पास ये pasta है, यहाँ पे देखें इस तरह के शेल वाले pasta हैं। ये मैंने पूरे एक कप ले लिए हैं, आपके पास जो भी मौजूद हों वो आप ले सकते हैं। तो पैकेट के इंस्ट्रक्शन के मुताबिक हम pasta को बॉयल कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छी तरह मिक्स कर लिया है और अब मैं इसको छोड़ रही हूँ तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए बॉयल होने के लिए। अब pasta को बॉयल होते हुए पंद्रह मिनट गुजर चुके हैं तो इसको छान लेते हैं। उसके ऊपर ठंडा पानी डाल के इसको साइड में कर देंगे। ये पहला स्टेप हमारा रेडी हो चुका है। अब नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पे खुली वोक ले ली है, जिसके अंदर हम डालेंगे तेल तकरीबन के टू टेबल स्पून और इसको हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब ये तेल हमारा देखें गर्म हो गया है तो इसमें हम डालेंगे दरदरी कुटी हुई अदरक और लहसुन। तो तीन जवे मैंने लहसुन के ले लिए थे और आधा इंच का टुकड़ा मैंने अदरक का ले लिया था, जिसको हमन दस्ते में कूट लिया था। ये मैंने डाल दिया है, उसको मैंने अच्छी तरीके से सौटे कर लिया है। अब लहसुन अदरक को अच्छे से सौटे कर लिया है तो इसमें मैंने चिकन शामिल कर दिया है 250 ग्राम। बोनलेस चिकन मैंने ले ली थी, जिनको मैंने आधे इंच के टुकड़ों में काट लिया था। अब इसके अंदर साथ ही नमक शामिल कर देंगे हस्ब ज़रूरत। मैंने डाला है तकरीबन हाफ़ टी स्पून। अब चिकन को हमने इतना पकाना है कि ये पिंक से वाइट हो जाए, तो फ्लेम को हम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम ये सारा स्टेप करेंगे। अब यहाँ पे कुछ हम इसमें स्पाइसेस भी डालेंगे, जिसके अंदर मैंने पेपरिका पाउडर ले लिया है हाफ़ टी स्पून, चिकन पाउडर ले लिया है हाफ़ टी स्पून, काली मिर्च का पाउडर ले लिया है हाफ़ टी स्पून, कुटी हुई लाल मिर्च ले लिया है हाफ़ टी स्पून और ड्राई पार्सले लिया है मैंने वन फोर टी स्पून। ये सारे मसाले शामिल कर देंगे हम। अब चिकन में तमाम मसाले डाल के चिकन को हमने जब तक पकाना है कि जब तक चिकन हमारी गल ना जाए, तो बहुत अच्छी तरीके से हमने इसको कुक करना है, क्योंकि ये चिकन का ब्रेस्ट पार्ट है। तो देखें ईज़िली हमारा चिकन गल चुकी है, ये रेडी हो चुकी है चिकन। इसको साइड में कर देते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप में हम white sauce तैयार कर लेंगे। White sauce बनाने के लिए एक खुली वोक में मैंने टू टेबल स्पून बटर डाल दिया है, साथ ही इसमें थोड़ा सा तेल भी डाल देंगे और मैंने वन टेबल स्पून ऑयल शामिल कर दिया है। अब इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून बारीक कटा हुआ लहसुन। इसको हम सौटे कर लेंगे चंद सेकंड के लिए, बस इसका कलर ख़राब नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे सौटे हो चुका है हमारा लहसुन, तो इसमें डाल देंगे टू टेबल स्पून मैदा। तो दो टेबल स्पून बटर लिया है, दो टेबल स्पून ही इसमें मैंने मैदा शामिल किया है। अब इसको डाल के अच्छी तरीके से सौटे कर लेंगे जब तक कि इसका कच्चापन दूर नहीं हो जाता। तो फ्लेम को आपने बिल्कुल हल्का रखना है, हल्की फ्लेम पे आपने इसको सौटे करना है। तो देखें अच्छी सी इसमें खुशबू आना स्टार्ट हो गई है। तो इसमें हम शामिल कर देंगे दो ग्लास दूध, और दूध जो है वो आप कप के हिसाब से भी डाल सकते हैं। तो दो कप या दो ग्लास आप इसमें दूध डाल लीजिएगा। इसको डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें बहुत ही थोड़ा सा नमक शामिल करेंगे। तो वन फोर टी स्पून मैंने नमक शामिल किया है। साथ ही इसके अंदर एक अदद चिकन क्यूब शामिल करेंगे और हम डालेंगे इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर, जो कि मैं शामिल करी हूँ तकरीबन वन फोर टी स्पून। साथ ही हम इसमें कुटी हुई लाल मिर्चों का इस्तेमाल भी करेंगे, जो कि जाएगी तकरीबन वन फोर टी स्पून ही। टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्चें आप डाल सकते हैं। साथ ही इसमें ऑरिगेनो डाला है मैंने वन फोर टी स्पून। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से कर लेते हैं मिक्स। और इस सॉस को हमने हल्का सा थिक होने तक पकाना है। तो देखें हल्की आंच पे मैंने इसको पकाना स्टार्ट किया था। तो देखें बिल्कुल अच्छी तरीके से हमारी सॉस रेडी हो चुकी है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ कुकिंग क्रीम, जो कि मैंने हंड्रेड एम एल डाली है। इसको डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब ये सॉस हमारी रेडी है। चूल्हे की आंच को बंद करके इसको साइड में कर देते हैं। नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे एक और खुली वोक ले ली है, जिसके अंदर हम डालेंगे तकरीबन दो टेबल स्पून ऑयल। और अब हम डालेंगे इसके अंदर एक मीडियम साइज़ की रफली कटी हुई प्याज, जो कि मैंने ऑमलेट कट में काट ली थी। और अब हम डाल रहे हैं इसके अंदर मशरूम आधा कप, जो कि टिन वाले मशरूम है मेरे पास। इसको मैंने देखें इस तरह से स्लाइसेस में काट लिया था। अब दोनों चीज़ों को हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पे सौटे करना है। अब साथ ही मैं इसमें स्वीट कॉर्न डाल रही हूँ तकरीबन दो टेबल स्पून। अगर आपके पास ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो ये बच्चों के लिए रेसिपी है, तो ये सारी चीज़ें मैं इसमें शामिल करी हूँ। अब इसके अंदर डाल देंगे शिमला मिर्च, जो कि मैंने आधी मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च काट के शामिल की है। अब सब्जियों को मीडियम हाई फ्लेम पे हमने जब तक पकाना है जब तक कि ये थोड़ी सी क्रंची नहीं हो जाती हैं, बस इसका कलर ख़राब नहीं होना चाहिए। तो साथ ही मैंने इसमें नमक शामिल किया है हस्ब ज़रूरत, तकरीबन वन फोर टी स्पून नमक इसमें जाएगा। कुटी हुई काली मिर्च इसमें मैं शामिल कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून। अब दोनों चीज़ों को डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और ये देखें सब्जियां हमारी बिल्कुल रेडी हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे तैयार की हुई चिकन, जिसको मैंने पहले ही निकाल लिया था। इसको भी डाल के मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरीके से। और मिक्स कर लेने के बाद अब हम डालेंगे इसके अंदर बॉयल हुए हुए pasta, जिसके ऊपर मैंने ठंडा पानी डाल दिया था। तो देखें जब हम इसके ऊपर ठंडा पानी डाल देते हैं तो, तो बिल्कुल ये चुड़ते नहीं हैं। तो ये देखें ज़बरदस्त से हमारे pasta रेडी हो चुके हैं। अब हम इसके ऊपर डालेंगे white sauce, जिसको मैंने तैयार कर लिया था और अलग कर लिया था। तो ये सारी सॉस डाल देते हैं इसके अंदर हम। तो आप लोगों ने मेरी इस recipe को भी कहाँ कहाँ से वॉच किया है अपनी प्रेफरेंस ज़रूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। तो यहाँ पे देखिए मैंने white sauce डाल दी है, इसको डाल के मिक्स कर लेंगे। टेन सेकेंड्स के लिए बस इसको हमने ऐसे ही पकाना है और ये रेडी हो चुका है हमारा। तो इसको हम डिश आउट करने लगे हैं और अब हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा बेकिंग का। तो यहाँ पे मैंने एक बेकिंग डिश ले ली है जिसके अंदर हम ये तैयार किया हुआ pasta डाल देते हैं। तो हस्ब ज़रूरत इसके अंदर हम pasta ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इसको मैंने दो डिशेस में बनाया था और यहाँ पे देखें मैंने जितना था उस हिसाब से इसमें डाल दिया है pasta को। और अब हम इसके ऊपर डालेंगे मोज़रेला चीज़। तो ये मेरे पास जो सैंडविच वाली मोज़रेला चीज़ होती है ये मैं डाल रही हूँ, उसका टेस्ट मुझे अच्छा लगता है। आपको जो डालनी हो आप वो डाल सकते हैं। तो ये मैंने इस तरह से डाल दी है और थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ जो कि पिज़्ज़े वाली होती है ये मैंने डाल दी है इसके ऊपर। तो चीज़ मैंने डाल दी है। अब हमने pasta को बेक करने के लिए रखना है। pasta को बेक करने के लिए आप पतीले का इस्तेमाल कर सकते हैं, ओवन का इस्तेमाल कर सकते हैं, या अगर आपके पास कन्वेक्शन वाला माइक्रोवेव है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखें चीज़ इसके ऊपर डाल दी है। अब हम डालेंगे इसके ऊपर थोड़े से ब्लैक वाले ऑलिव्स और इसके ऊपर डालेंगे शिमला मिर्च कटी हुई।
अब ये pasta की डिश हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बेक करने के लिए इसको बेक करते हैं, फिर दिखाती हूँ मैं इसका फाइनल लुक। तो लीजिए हमारा मज़ेदार सा pasta बनके तैयार है। बस इसके ऊपर थोड़ी सी मैंने कुटी हुई लाल मिर्च डाल दी है, थोड़ा सा मैंने इसके ऊपर डाल दिया है ऑरिगेनो और ये लीजिए ज़बरदस्त सा pasta रेडी हो चुका है। ट्राई कीजिए, बनाइए, इसको एंजॉय कीजिए। वीडियो recipe अच्छी लगी तो इसको लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मज़ीद recipes जानने के लिए ज़रूर से Channel को कर लीजिएगा Subscribe। तो फिर मुलाकात होती है एक और नई recipe वीडियो के साथ। जब तक ले टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।